हेलो दोस्तों, कैसे हैं? तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं Puspa मूवी को। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह कहानी है लाल चंदन की तस्करी का, जिसमें एक हीरो रहता है, एक विलन रहता है, कुछ गुंडे रहते हैं, वही पुराना कहानी लेकिन एक नया अंदाज में। तो फिल्म शुरू होता है जहां अपना हीरो Puspa जंगल के बीचों बीच लाल चंदन से भरा ट्रक को लेके जाता है। यहाँ अपना हीरो लाल चंदन की तस्करी करता है बेड़ो। फिर रास्ते में पुलिस वाले Puspa का ट्रक रोक लेता है। फिर Puspa उन लोगों को धोने लगता है और धोते धोते बोलता है कि दस हजार ले लो और मेरे को छोड़ दो। अरे चलो बीस हजार ले लो और मेरे को छोड़ दो यार। यहाँ तक कि एक लाख देने को तैयार हो जाता है, लेकिन फिर भी पुलिस वाले नहीं मानते हैं। अरे यार ये पुलिस वाले तो क्राइम पेट्रोल का पुलिस वाले रहते हैं ना, एकदम शरीफ। फिर Puspa को पुलिस वाले पकड़ लेते हैं और जेल ले जाने लगते हैं। तब Puspa बोलता है तुम लोगों को क्या लगा, तुम सबको मिला के एक लाख बोला क्या? अरे एक आदमी का एक लाख बोला। फिर क्राइम पेट्रोल का पुलिस वाला वहीं सुसाइड कर लेता है और एक रिश्वत पुलिस वाला बन जाता है और पैसे लेके Puspa को छोड़ देता है। अगला सीन में Puspa अपने मालिक के गोदाम में पैर चढ़ा के बैठा हुआ रहता है। तभी उसका मालिक आता है और फायर हो जाता है। काहे कि सब अपने मालिक को इज्जत देने के लिए खड़ा है और ये Puspa पैर चढ़ा के बैठा हुआ है। बताओ ये कोई बात हुआ यार? तब उसका मालिक का एक आदमी आता है और Puspa के पास आके बोलता है, का रे मालिक का कोई इज्जत नहीं है का? मालिक आया और तुम बैठा है पैर चढ़ा के। तब Puspa उसको बोलता है, का रे ये मेरा पैर है तो उसका लुंगी में कहे को आग लग रहा है रे? वो मुझे काम के पैसे देता है कि इज्जत देने का पैसे देता है? और उसी समय वह काम छोड़ के वहां से निकल जाता है। वहीं पे एक आदमी रहता है जो Puspa का बात सुन के उस पर फिदा हो जाता है और वो अपना मालिक को छोड़ के वो Puspa को अपना मालिक बनाने के लिए वहां से निकल पड़ता है। फिर Puspa एक चाय की दुकान में जाके चाय पीता है। वहीं पे तिहाड़ी मजदूरी के लिए दो गाड़ी खड़ा रहता है, जिसमें एक गाड़ी सीधा साधा काम वाला में कम पैसा रहता है, वहीं दूसरा गाड़ी जिसमें गैर कानूनी काम वाला में ज्यादा पैसा रहता है। तो Puspa गैर कानूनी काम वाला गाड़ी में जाके बैठ जाता है। ये गाड़ी रहता है लाल चंदन की तस्करी करने वाला गाड़ी, जिसमें तिहाड़ी मजदूरी के लिए इन सभी को ले जा रहा होता है। फिर वह लोग जंगल में जाते हैं लाल चंदन की लकड़ी काटने। फिर पुलिस वाले वहां आ जाते हैं तो सभी भागने लगते हैं। तो Puspa बोलता है, क्या रे मजदूर के नाम पर धब्बा हो तुम लोग। पुलिस वाला देखा नहीं कि दुम दबा के सब भागने लगा, मेरे पास एक आइडिया है, सबका फायदा होगा। फिर पुलिस वाले वहां आ जाते हैं तो सारे मजदूर बकरी चराने के बहाने वहां पे बैठे हुआ रहता है। तो पुलिस वाला आता है और पुलिस वाला को उन पर शक हो जाता है। तो Puspa डायरेक्ट बोलता है, अबे हम लोग यहाँ पे लकड़ी छुपा दिए हैं, अगर लकड़ी तुम लोग के सामने लेके जाते हैं तो क्या इज्जत रह जाता तुम लोगों का। तब पुलिस वाला बमक जाता है और बंदूक तान देता है Puspa पे। तो Puspa बोलता है कि तुम एक गोली चलाएगा मैं साठ कुल्हाड़ी चलाएगा, तो सोच लो किसका ज्यादा टुकड़ा होगा। और सारे पुलिस वाले डर के वहां से भाग जाते हैं। फिर सब लोग लकड़ी लेके अपने मालिक के पास जाते हैं और अपनी अपनी मजदूरी का पैसा लेते हैं। तभी वहां पे केशव आता है, अरे वही जो Puspa को अपना मालिक बनाना चाहता था, और Puspa से विनती करता है कि भाई हमको अपने साथ रख लो ना, हमको बहुत पैसा कमाने का है। तभी वहीं पे पुलिस वाला अपना पूरा बटालियन लेके आ जाता है सबको पकड़ने के लिए। ये पुलिस वाला डरा नहीं था यार, ये तो बटालियन लाने गया था। तब वहां पे सब भागने लगता है और Puspa एक ट्रक को लेके वहां से भाग जाता है, जिसमें पूरा लाल चंदन रखा हुआ रहता है और पुलिस वाले उसका पीछा करने लगते हैं। तभी Puspa एक सुनसान जगह में एक कुआं में पूरा ट्रक को ही डाल देता है और वहां छुपा देता है। लेकिन पुलिस वाला वहां पहुंचता है और Puspa को पकड़ लेता है और थाना ले जाता है और थाना में Puspa को खूब धोता है और ट्रक का पता पूछता है। लेकिन मजाल है Puspa बता देगा कि ट्रक कहाँ है। Puspa झुकेगा नहीं साला। फिर जब पुलिस वाला मार मार के थक जाते हैं तो पुलिस वाला ही लाल चंदन का जो तस्करी करता है ना, तो उसके पास लेके जाता है। बताओ यार, पहले पकड़ो फिर मंडवाली करवाओ। और ये जो लाल चंदन का तस्करी करता है ना, वह लोग तीन भाई रहता है, जिसमें एक का नाम रहता है जोली रेड्डी, जो कि एक नंबर का अय्याश रहता है। दूसरा रहता है जक्का रेड्डी, जो कि लाल चंदन का सारा लेन देन रखवाली सब यही देखता है, सारा हिसाब किताब यही करता है। और सबसे खतरनाक जो तीसरा रहता है, जो सबसे बड़ा रहता है, वह रहता है गोड्डा रेड्डी, यानी गोंडा रेड्डी जो भी नाम है, जिसका एक हाथ नहीं रहता है, कटा हुआ रहता है, या एक लड़ाई के दौरान बम फेंक देता है, उसी में इसका हाथ चल जाता है। तो Puspa से जक्का रेड्डी और जोली रेड्डी मिलता है और Puspa से ट्रक का पता पूछता है। तब Puspa उन लोगों को पता बताने का पांच लाख मांगता है और उसके बाद वह उस जगह पे Puspa उन लोगों को लेके जाता है और कुआं से ट्रक निकालने के बाद Puspa को वो लोग पांच लाख रुपया दे देता है। लेकिन जब जाने के बाद ये आता है ना, तो वह लोग Puspa को अपने गाड़ी में नहीं बिठाता है, बोलता है कि पैदल आ बेड़ो या फिर ऑटो पकड़ लेना, चल निकल ले, और कुछ पैसा देता है और ऑटो से आने को बोलता है। तो Puspa का ईगो हर्ट हो जाता है और वह केशव को बोलता है कि जा भाई मेरे लिए गाड़ी लेके आओ, ये गाड़ी कितना का है? तो बोलता है पाँच लाख का। तो जा गाड़ी लेकर आओ, अपन यहाँ से गाड़ी में ही जाएगा, मैं यहाँ से हिलेगा नहीं साला। फिर वह केशव गाड़ी खरीद के लाता है और वह अपनी माँ से मिलने जाता है। वहां से फिर वो लोग गोंडा रेड्डी के घर जाते हैं, जहाँ गोंडा रेड्डी अपने सारे आदमी लोग को धो रहा होता है। और वो इसलिए धो रहा होता है काहे कि उसका सारा माल चेक पोस्ट के पार करके मंगल सीनू तक पहुंचाना होता है और जितना भी लाल चंदन के तस्कर रहता है ना, वह सभी अपना माल मंगल सीनू को ही बेचता है और मंगल सीनू सभी माल को बाहर बेचता है। यानी सिंडिकेट का एक मेन बॉस मंगल सीनू रहता है। तब लाल चंदन सीनू तक नहीं पहुंच पाता है, पुलिस वाले रास्ते में ही पकड़ लेते हैं, इसलिए वह अपना सभी आदमी को धो रहा होता है। तभी Puspa बोलता है ये लोग क्या पार कराएगा रे, मैं है ना, मेरे पास एक मस्त आइडिया है। तब गोंडा रेड्डी Puspa को एक मौका देता है चेक पोस्ट पार करवाने का। फिर Puspa ट्रक को बीच में से काट के नीचे लकड़ी और ऊपर दूध रखता है और चेक पोस्ट पार करा देता है। तो गोंडा रेड्डी इसका इस प्लान से एकदम मस्त खुश हो जाता है और Puspa को वह चार परसेंट का पार्टनर बना देता है। उसके बाद Puspa श्रीवल्ली को देखता है, अरे वही अपना हीरोइन, और देखते ही उस पर लट्टू हो जाता है, फिदा हो जाता है, पसंद करने लगता है और वह उसको पटाने के लिए उसके पीछे पीछे घूमने लगता है। लेकिन श्रीवल्ली उसे तो देखती तक नहीं है, भावे नहीं देती है यार, बताओ कोई इज्जत नहीं है। और इधर लाल चंदन की तस्करी करते करते अपना हीरोइन का पापा जी पुलिस के हाथों पकड़ा जाता है और Puspa का नाम बता देता है कि वही हम लोग को ट्रक पहुंचाने बोला था। अपना हीरोइन का पापा ट्रक ड्राइवर रहता है बिडू। फिर पुलिस वाला बोलता है कि हम तुम्हें कुछ नहीं करेंगे, बस हमको वहाँ का जितना भी जानकारी रहेगा ना वो हमको दे देना कि वो लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, और साथ में पैसा का भी लालच देता है और उन लोगों को छोड़ देता है। फिर जब अपना हीरोइन मूवी देखने जाती है अपना फेवरेट हीरो का फिल्म देखने, तो उसको टिकटें नहीं मिलता है और ब्लैक में टिकट खरीदने के लिए इसके पास पैसा नहीं रहता है। तो अपना केशव उसको बोलता है कि अपना Puspa भाव को एक बार देखेगी तो मैं तुमको एक हजार रुपये देगा और टिकट भी देगा। तब उसका सहेली लोग उसको फोर्स करती है और वह मान जाती है। तो Puspa को श्रीवल्ली देखती है तो Puspa उससे बात करने के लिए जाता है, तो वह बता देती है कि केशव हमको पैसा दिया था इसलिए हम देखे, समझे, हम नहीं देखते थे तो तुम कावरा बावरा होता था। उसके बाद Puspa केशव को बोलता है तुम एक हजार दिया हमको देखने का, तो उसको पाँच हजार दो हमको चुम्मी देने का। तब वह पाँच हजार उसको देता है, लेकिन श्रीवल्ली बोलती है कि मैं अपना फर्स्ट किस अपना हस्बैंड को ही देगा, और वह वहां से रोते हुए भाग जाती है। अगला सीन में मंगल सीनू अपना माल गोंडा रेड्डी के अड्डे पे रखने आता है। काहे कि उसका एक दुश्मन रहता है, वही पुलिस वाला गोविंद, जो उसका माल में कुछ ज्यादा ही बाधा डालता है, इसलिए वह गोंडा रेड्डी के अड्डे पे अपना माल रखने के लिए आता है और गोंडा रेड्डी Puspa को उस माल का रखवाली करने के लिए बोलता है। फिर पुलिस वालों को उस अड्डे के बारे में पता चल जाता है, वही उसका पापा बताया होगा, अपना हीरोइनिया का पापा। तो जैसे ही गोंडा रेड्डी को पता चलता है कि इसका माल के बारे में पता चल गया है, तो वैसे ही Puspa को फोन करता है और Puspa वो सारा लकड़ी, सारा लाल चंदन नदी में बहा देता है और केशव को बोलता है कि जाके डैम का फाटक बंद कर देना। और इस तरह वहां पे पुलिस वाला पहुंचता है तो उसको कुछ मिलता ही नहीं है और इस तरह सारा लकड़ी को वह बचा लेता है और इसी खुशी में मंगल सीनू पार्टी देता है। और पार्टी में Puspa मंगल सीनू का एक आदमी को बात करते हुए सुन लेता है कि वह मंगल सीनू शहर के बाहर मुर्गन से वह दो टन माल का दो करोड़ लेता है और वह गोड्डा रेड्डी को बस पच्चीस लाख ही देता है। ये तो धोखा है बिड़ू। और यह बात Puspa गोंडा रेड्डी को जाके बताता है कि एक टन माल का वह हमको पच्चीस लाख देता है और वह चेन्नई में जाके एक करोड़ में बेचता है। तो Puspa और गोंडा रेड्डी रेट बढ़ाने की बात करता है और रेट बढ़ाने का बात करने के लिए वह Puspa को भेजता है। काहे कि गोंडा रेड्डी काफी होशियार रहता है ना, काहे कि मंगल सीनू से जो भी रेट बढ़ाने की बात करता है ना, वह उसको टपका ही देता है। और गोंडा रेड्डी बोलता है कि वह मान गया तो ठीक, उस माल का फिफ्टी परसेंट तेरा, फिफ्टी परसेंट मेरा, और नहीं माना तो तू कौन है और मैं कौन हूँ। फिर Puspa श्रीवल्ली को देखने जाता है रिश्ता लेके उसके घर, लेकिन Puspa का चचेरा भाई यानी उसका बड़ा भाई आके वहाँ हंगामा कर देता है। दरअसल Puspa का पिताजी दो शादी किया हुआ रहता है, लेकिन उसके पिताजी मर जाता है और उसका जो बड़ा भाई रहता है ना, उसको नाजायज मानता है, इसलिए वह उससे नफरत करता है और इसीलिए रिश्ता तुड़वाने चल जाता है। बताओ। और Puspa की माँ यह अपमान बर्दाश्त नहीं कर पाती है और वह बेहोश हो जाती है और Puspa अपनी माँ को लेके हॉस्पिटल ले जाता है। अगला सीन में Puspa मंगल सीनू से रेट बढ़ाने की बात करने के लिए जाता है, लेकिन वहां वह लोग पहले से ही रेट बढ़ाने का बात करने वाला एक आदमी को धो रहा होता है। तब Puspa रिस्क ज्यादा है बोल के 25 का 50 रेट बढ़ाने की बात करता है, यानी डायरेक्ट 25 लाख से डायरेक्ट 50 लाख, बड़ी तरक्की में ही तो। तब वह लोग Puspa को मारने की कोशिश करता है तो Puspa वो लोग को धो डालता है और उसी के फोन से लाल चंदन का सप्लायर जो रहता है यानी मुर्गन जो चेन्नई में रहता है, उसको वो फोन करता है और डायरेक्ट माल बेचने का बात करता है कि हम लोग मंगल सेनू को माल नहीं बेचेगा रे, तुमको लेने का है क्या। और उसके बाद वह मुर्गन से डील फिक्स करने के लिए चेन्नई चला जाता है और डेढ़ करोड़ में वह डील फिक्स कर देता है। फिर जोली रेड्डी को पता चल जाता है कि उसके अड्डे का सारा जानकारी श्रीवल्ली के जो पिताजी रहता है वो पुलिस को दे रहा है। तब वह उसके पापा को बहुत मारता है और उसको छोड़ने के लिए श्रीवल्ली के साथ एक रात बिताने को बोलता है। तब श्रीवल्ली जो है अपना हीरोइन वो Puspa के पास जाती है और बोलती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ जी, लेकिन तुमको कभी बोली नहीं। तो Puspa ये बात सुनता है तो वो खुश हो जाता है। तब वह Puspa को लेके जाता है जोली रेड्डी के पास और जेली रेड्डी को वहां पे खूब धोता है। इतना धोता है कि मार मार के उसको अधमरा कर देता है और श्रीवल्ली के पापा को वहां से छुड़ा लेता है। फिर गोंडा रेड्डी Puspa से मिलने उसका घर जाता है, लेकिन Puspa और केशव उसके भाई जोली रेड्डी के बारे में बात कर रहा होता है। तभी वहां गोंडा रेड्डी उन सबकी बात सुन लेता है कि Puspa ने ही उसके भाई को मारा है, लेकिन Puspa को पता चलने नहीं देता है वो, और वह यह बात सुनकर वहां से निकल जाता है कि तुमको बाद में देखेगा। उसके बाद गोंडा रेड्डी Puspa को अपने नए गोदाम पे लेके जाता है और उसको वहां पकड़ लेता है और उसको जान से मारने की कोशिश करता है। लेकिन तभी मंगल सिंह का जो साला रहता है वो अपने आदमियों के साथ आता है और गोंडा रेड्डी को गोली मार देता है और वहां फिर गैंगवार शुरू हो जाता है। फिर सीनू का जो साला रहता है वह जग्गा रेड्डी को पकड़ लेता है और उसको मारने ही वाला रहता है कि Puspa वहां आता है और उसको बचा लेता है और मंगल सिन्हू का साला को भी खूब धोता है। तभी वहां मंगल सिन्हू का वहीं पे फोन आ जाता है और फोन में रहते हुए वह मंगल सिन्हू का जो साला रहता है उसको टपका देता है, यानी गोली मार देता है। उसके बाद वहां का एक एमएलए मीटिंग बैठाता है। यह एमएलए भी उन लोगों का तस्करी में हिस्सेदारी रहता है और सभी तस्करों को यह कंट्रोल करता है, यानी फाइनल फैसला यानी फाइनल डिसीजन इसी का रहता है। और यह एमएलए Puspa को सबका लीडर बना देता है, यानी जितना भी माल रहता है ना वह Puspa को बेचेगा, जितना भी सप्लायर लोग हैं, और Puspa वह माल बाहर बेचेगा। यानी बोले तो मंगल सिन्हू का जगह अब Puspa ले लेता है। फिर टाइम बीतते बीतते Puspa और भी बड़ा आदमी बन जाता है और एमएलए मिनिस्टर बन जाता है। उसके बाद उस इलाका में एक पुलिस वाला का एंट्री होता है, भंवर सिंह शेखावत, जो कि बहुत ही खतरनाक रहता है। उसके बाद Puspa का शादी तय हो जाता है और वह शादी का कार्ड लेके और थोड़ा सा रिश्वत लेके वह उस पुलिस वाले के पास चल जाता है उसको खरीदने के लिए, ताकि उसको अपने इशारे पे नचवा सके। लेकिन वह भी थोड़ा टेढ़ी खोपड़ी वाला रहता है और Puspa को वह धमका देता है और उसके खानदान के बारे में भी कुछ बुरा भला बोल देता है और उसके खानदान के बारे में कुछ बोलता है ना Puspa को, तो वह तो एकदम फायर हो जाता है। लेकिन उस समय Puspa कुछ नहीं बोलता है उसको। कहा है कि Puspa की माँ उसकी शादी से बहुत खुश रहती है और वह उस पुलिस वाले से उस समय पंगा नहीं लेना चाहता है ताकि शादी में कोई हंगामा ना हो। और वह पुलिस भंवर सिंह शेखावत उसको धमका के हर महीने रिश्वत भी मांगता है। उसके बाद Puspa भंवर सिंह के आगे पीछे घूमने लगता है। भंवर सिंह जो बोलता है ना, जब भी बोलता है, जो बोलता है, वह सब काम धाम छोड़ के वह उस पुलिस वाले के आगे पीछे घूमने लगता है, उसका काम करने लगता है। उसके बाद फिर Puspa का शादी का डेट आ जाता है तो Puspa एक सुनसान जगह पे उस पुलिस वाले को लेके जाता है पार्टी करने के लिए कि शादी है भाई, चलो मेरे साथ पार्टी करो। पार्टी करते करते Puspa उस बेइज्जती की बात करता है कि तुमको मेरे साथ ऐसा बेइज्जती नहीं करना चाहिए था। पार्टी करते करते बार बात वही बात बोलता है, वही बात बोलता है और बोलता है कि उस दिन मैं इसलिए शांत था क्या है कि उस टाइम मेरी माँ को इस शादी से काफी ज्यादा उम्मीद था, लेकिन आज मैं झुकेगा नहीं साला। और Puspa भंवर सिंह को वहीं पे कपड़ा उतरवा देता है और उसको वहीं पे धमका देता है और वह उसके बाद घर आता है और अपने मंडप में बैठता है और शादी कर लेता है और मूवी यहीं पे एंड हो जाता है, यानी खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आपको यह मूवी कैसा लगा और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट करें और कुछ शिकायत हो तो भी कमेंट करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर ही देना यार। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।